अकसर कोई ना कोई विवादित बयान देकर सुर्खियां बटोरने वाले राम गुपाल वर्मा एक बर फिर अपनी एक फेवरिट हीरोईन को लेकर दिये गए बयान की वजह से चर्चा में हैं। राम गुपाल वर्मा की माने तो एक अभी नेतरी की खुबसूरत जांगे देखकर वो इसकदर भायल हो गए थे कि उन्हें उस हीरोईन से प्यार हो गया था इतना ही नहीं। उस अभी नेतरी की जांगे देखकर ही वो बॉलिवुड इंडिस्ट्री में आये। राम गुपाल वर्मा ने उसी रोईन को लेकर ये खुलासा किया है अपनी ऑटो ब्रोग्रफी गन्स एन्थाइज प्या स्टोरी ओफ माइ लाइफ में। इस autobiography में किये गए खुलासे के मताबिक राम गुपाल वर्मा ने अमिता बच्चन के हाथ में गन देखी और इस अभी नेत्री की खुबसूरत जांगे देखी तब उन्होंने फिल्मों में आने के बारे में सोचा और बॉलिवुड में अपना पहला कदम रखा इस अभी नेत्री की जांगे राम गुपाल वर्मा को ना सिर्फ खायल कर गई बलकि ये उनके लिए प्रेड़ना दायक भी साबित हुई क्यूंकि उसी से प्रेरित होकर रामों ने बॉलिवुड में अपनी एक खास पहचान बनाई राम गुपाल वर्मा ना सिर्फ इस अभी नेत्री की जांगों के प्रती आकरशित हुए पलकि उनकी कभूसृती देखकर उनसे प्यार कर बैठे रामों की माने तो उनका यह प्रेमा करशन था जिसे लेकर वो काफी उचाहित थे लेकिन यह भावना उनके दिल में सिर्फ और सिर्फ इस अभी नेत्री के लिए आई थी इस जभीनेत्री के प्रती राम गुपाल वर्मा की दीवांगी किसी नशे से कम नहीं थी और वो इस दीवांगी का अकेले ही भरपूरा अनंद भी उठाते थे इस ओटोबरोग्रफी में उन्होंने यह भी खुलासा किया है कि यह जभीनेत्री का शादी करना उनके लिए कितना दुख दान था